Good morning, आज हम लोग करेंगे Make a tree and write the names of the family members living in your house मतलब एक बड़े पेड़ बनाए और अपने घर में रहने वाले सदस्यों के नाम लिखे आपको अपनी कॉपी में एक सुन्दर सा पेड़ बनाना है और आपके घर में कौन-कौन रहते हैं उनका नाम उसमें लिखना है जैसे आपके पापा तो पापा को हम लोग क्या बोलते पादर फादर लिखना है फिर मदर मतलब मा इस तरीके से आपके घर में कौन-कौन रहते हैं सबका नाम आपको लिखना है जैसे यहाँ उधारन एक्जामपल में है Grandfather Grandfather मतलब क्यों होते है दादा जी, मेरे घर में Grandfather इसलिए हम Grandfather लिखे Grandmother मतलब दादी मा तो हम लोग Grandmother लिखे Mother मतलब मा Father मतलब पापा Brother मतलब भाई Sister मतलब बहन इस तरीके से आपके घर में कौन-कौन रहते हैं सब के नाम आपको यहाँ इस तरीके से लिखना है और उनको इसको याद करना है